HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं you versus them, यानी कि दोनों की करंट फीलिंग्स हम देखेंगे आज की इस रीडिंग में, ठीक है। और ये Tarot reading हम करेंगे, देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में कि Tarot reading के द्वारा कि आपकी फीलिंग्स क्या हैं, आपके पर्सन की फीलिंग्स क्या हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या रहेगा आपके लिए, ठीक है। सो ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक रहने वाला है। ओके, सो चलिए फिर रीडिंग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए। ओके, <clears throat> सो मैं दो कार्ड का यूज़ करने वाली हूँ आज, ठीक है। और जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। personal reading के साथ साथ आप मुझे पाम रीडिंग के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं, कुंडली रीडिंग के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ये सारी रीडिंग्स जो होती हैं ये PAID रीडिंग होती हैं, ठीक है। प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए। जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं इनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके अपने पर्सन के लिए। सो, मैं दोनों के लिए कार्ड्स निकालूंगी, पहले मैं आपके लिए कार्ड्स निकाल रही हूँ। प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, हम्म, काफ़ी कार्ड्स गिर जाते हैं कभी कभी। सिर्फ वन कार्ड चाहिए मुझे, प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, सो हो गए हैं मेरे पास कार्ड्स, ये हो गए हैं मेरे पास आपके लिए कार्ड्स। ओके, सो इसको मैं बाद में आ, कर देखूंगी, पहले मैं आपके लिए कार्ड्स निकालूं। ओके, सो आपके लिए भी मैं कार्ड निकाल ही लेती हूँ। आपके पर्सन के लिए कार्ड, मैंने तो आपके लिए कार्ड निकाल ही लिया, आपके पर्सन के लिए कार्ड निकालूंगी अब। प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए angels. Okay okay, please guide कीजिए।
One more card please. Okay, ठीक है, चलो ये आ गए मेरे पास कार्ड्स आपके लिए। ठीक, आपके पर्सन और आपके लिए दोनों के लिए कार्ड मैंने निकाल लिए हैं। सो मैं देखूंगी कि ये आपके लिए कार्ड है या आपके पर्सन के लिए कार्ड है। ठीक, सो मैं पहले आपके कार्ड्स निकालूंगी, उसके बाद आपके पर्सन के। Seven of wands, Aries Leo Sag आपका साइन हो सकता है। Nine of swords, Gemini Libra Aquarius, Taurus Virgo Capricorn, three of pentacles, the tower and मेरे पास है एस ऑफ पेंटिकल्स। ठीक है, आपके पर्सन के लिए कार्ड देखती हूँ मैं क्या है। सो फर्स्ट कार्ड है मेरे पास यहाँ पे two of pentacles, the hermit, ace of cups, six of pentacles and है मेरे पास wow the lovers, very nice. तो यहाँ पे मैं आपकी और आपके दोनों के रीडिंग को मैं देखूँ, यानी कि दोनों की एनर्जीज़ को देखूँ, करंट फीलिंग्स को देखूँ, तो मुझे नज़र आ रहा है आपकी रीडिंग में आपके जो कार्ड्स हैं, देखो आपके जो कार्ड्स हैं ये मुझे बता रहे हैं कि आप तकलीफ़ में हो, आप दर्द में हो, आप किसी ऐसी सिचुएशन में फंसे हो, आपको लगता है कि आपके पर्सन की लाइफ में थर्ड पार्टी है, ठीक है, वो किसी और के साथ इन्वॉल्व है, वो किसी और के साथ उनका रिलेशन है, आप टेंशन में हो कि उसके साथ मेरा उसका फिज़िकल रिलेशन है, उसके साथ उसका इमोशनल रिलेशन है, उसके साथ वैसा क्या रिलेशन है जो मेरे साथ नहीं है उसके साथ क्यों है, है ना। तो आप परेशान हो रहे हो, काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हो कि ये क्या है, है ना। रातों को सो नहीं पा रहे हो, काफ़ी ज़्यादा आपकी एनर्जी ऐसी दिख रही है जैसे कि एकदम से बर्डन फील हो रहा है, तकलीफ़ हो रही है, रो रहे हो, परेशान हो रहे हो, अपने पर्सन के एक्शन लेने का वेट कर रहे हो, अपने पर्सन के लिए वेट कर रहे हो, उनके स्टैंड लेने का वेट कर रहे हो। आप सोच रहे हो कि ये पर्सन स्टैंड क्यों नहीं ले रहा है, ये थर्ड पार्टी से निकल क्यों नहीं रहा है। थर्ड पार्टी इनकी फैमिली भी हो सकती है, यानी कि आपके पर्सन की फैमिली भी थर्ड पार्टी हो सकती है, जिसके बारे में सोच करके आप काफ़ी परेशान हो रहे हो, ठीक है। आप बहुत यहाँ पे मुझे बहुत ओवर थिंकिंग करते हुए नज़र आ रहे हो। आप दोनों के बीच में ये जो आप दोनों के बीच में जो सेपरेशन आया है, सेपरेशन टाइम आया है, इसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा टूट चुके हो, काफ़ी ज़्यादा। मुझे तो यहाँ पे बहुत तकलीफ़ में दिखते हो आप, और दिखता है जैसे कि आप जो है ना, आप कुछ कह नहीं पा रहे हो, आपको कहना बहुत कुछ है लेकिन कह नहीं पा रहे हो, प्रॉब्लम यहाँ पे ये है। और मुझे द टावर का कार्ड मुझे क्लियरली बता रहा है कि आप दोनों के बीच में ये जो सेपरेशन टाइम आया है ना, ये काफ़ी मतलब कि आपको तो बहुत पेन हो रहा है, बहुत ज़्यादा पेन, और आपकी ओवर थिंकिंग की वजह से भी काफ़ी हद तक आपको पेन हो रहा है। मुझे तो ये भी नज़र आ रहा है, ओवर थिंकिंग भी है आपकी इसमें, ठीक। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि सिर्फ आपके पर्सन की इसमें गलती है, ओवर थिंकिंग मुझे आपकी भी नज़र आ रही है, ओके। और यहाँ पे क्या है कि आप आ, अपने पर्सन के लिए आई थिंक आप आपने अपनी फैमिली से भी बात कर ली है अपने पर्सन के लिए, लेकिन आपकी आपकी फैमिली कहीं हद तक राज़ी भी है लेकिन इनकी फैमिली राज़ी नहीं है, जिसकी वजह से जो है ना आप स्टक हो गए हो, क्योंकि ये अपनी फैमिली से बात नहीं कर रहे हैं, स्टैंड नहीं ले रहे हैं आपके लिए। सो इसकी वजह से जो है ना आप परेशान मुझे नज़र आ रहे हो, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा मुझे परेशान नज़र आ रहे हो आप, ओके। सो इसके साथ ही दिखता है जैसे कि आप किसी से बात कर रहे हो, किसी ऐसे पर्सन से बात कर रहे हो जो आपकी हेल्प करे, जो आपकी आपको लगता है कि हाँ ये इसकी वजह से कुछ हो सकता है, कुछ कुछ पॉजिटिव चेंजेस आ सकते हैं, आप चाह रहे हो कुछ ना कुछ जो है ना कुछ ना कुछ बात करने के बारे में। यहाँ पे देखो क्लियर है कि आप अपने पर्सन के साथ स्टेबल रिलेशनशिप चाहते हो, मैरिज चाहते हो उनके साथ। हंड्रेड परसेंट दिख रहा है कि आप यहाँ पे न्यू बिगनिंग चाहते हो, ओके। अपने पर्सन को भूल पाना बहुत मुश्किल है आपके लिए, आप भूल नहीं पा रहे हो, आपने आपने कोशिश तो कर ली लेकिन यहाँ पे नहीं हो रहा है आपसे, ठीक है। तो ये है आपकी फीलिंग्स, आप न्यू बिगनिंग चाहते हो। वहीं आपके पर्सन की एनर्जी को देखूँ तो आपके पर्सन भी यहाँ पे मुझे जगलिंग करते हुए दिख रहे हैं, यहाँ पे ये पर्सन मुझे बैलेंस करते हुए दिख रहे हैं। ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पर्सन खुद भी जो है ना इनकी चाहत हो रही है कि हाँ मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, क्या जाऊँ रिलेशनशिप में, नहीं जाऊँ, क्या करूँ, जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए, नहीं बढ़ना चाहिए, क्या करना चाहिए इस रिलेशनशिप में, ठीक है। तो आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज नज़र आ रहे हैं, एकदम से कंफ्यूजन है यहाँ पे, एकदम से यहाँ पे जगलिंग चल रही है, काफ़ी परेशान, फाइनेंशियली भी काफ़ी परेशान है और मेंटली भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। अकेले अकेले रह रहे हैं, ये भी अकेले अकेले रह रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा आपकी याद आ रही है, काफ़ी आपकी यादें परेशान कर रही है इस पर्सन को। एक सन्यासी, एक सन्यासी कब बन जाता है, कोई एक पर्सन कब सन्यासी बनता है, जब उसको मोह माया जो है ना वो लगता है कि ये सब मोह माया है, वो छोड़ के निकल जाता है, है ना। तो क्या होता है कि वो अकेला होता है, अपने आप को अकेला पाता है और अपने आप को अकेलेपन में वो ढकेलता चला जाता है। इसकी वजह से जो है ना वो सन्यासी बन जाता है, है ना। यानी कि मोह माया को त्याग देना, है ना, मोह माया को त्याग देना। तो आपके पर्सन को वही हो रहा है कि आपके पर्सन जो है इतना ज़्यादा अकेलापन फील कर रहे हैं, इतना ज़्यादा परेशान हो रहे हैं कि इनको लग रहा है कि ये सब मोह माया है, मैं अपने पर्सन से इतना प्यार करता हूँ या करती हूँ लेकिन उसे मेरी वैल्यू नहीं है, वो उसे तो कुछ और लग रहा है, कुछ और है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे क्या है कि मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी हैं कुछ लोगों की लाइफ में, लेकिन कुछ लोगों की लाइफ में थर्ड पार्टी भी है, ठीक। यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन प्यार बहुत करते हैं आपसे, हम्म, प्यार में कोई कमी नज़र नहीं आ रही है इनके, बस यही है कि ये पर्सन अकेले हैं, काफ़ी परेशान हैं, एकदम से उदास हैं, है ना, अपनी ज़िंदगी में ये खुश नहीं है, अपने आ, अपने जो भी सिचुएशंस हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा इनके लिए वो टफ सिचुएशन है, टफ सिचुएशन से ये पर्सन गुज़र रहे हैं। मुझे नज़र नहीं आता कि ये पर्सन किसी भी तरीके से, किसी भी एंगल से मुझे ये खुश नज़र नहीं आते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लो, यहाँ पे ये पर्सन बैलेंस बनाना चाहते हैं, आपके साथ इक्वल गिव एंड टेक करना चाहते हैं आपके साथ जो है ना। ये पर्सन देख रहे हो, कार्ड्स क्या बता रहे हैं, द लवर्स, है ना। आपके पर्सन आपसे बहुत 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 प्यार करते हैं, ठीक। आप उनके उनकी जान हो, ठीक है, आप उनका उनकी जान हो, आप आपके लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। देखो हालात कुछ ऐसे होते हैं कभी-कभी कि हम कुछ नहीं कर पाते हैं, हमारी कुछ मजबूरियाँ होती हैं, फैमिली मेम्बर्स होते हैं जिसकी वजह से जो है ना हम कुछ नहीं कर पाते हैं। तो उनकी सिचुएशन को एक बार अपने ऊपर लेकर के देखो कि आपके अंदर क्या है। मुझे तो यहाँ फुल मैटर यहाँ पे फैमिली इश्यूज़ ही नज़र आ रहे हैं, फैमिली इश्यूज हैं, इश्यूज़ ही हैं जिसकी वजह से आप यहाँ पे अपने पर्सन को ब्लेम कर रहे हो और यहाँ पे ये पर्सन काफ़ी निराश है, परेशान है। ये दो चीज़ों में अपनी फैमिली के बीच में और आपके बीच में फंस के रह गए हैं, यानी कि ये जो है ना घिस रहे हैं, घिस रहे हैं। तो इनका क्या होगा, जब कोई घिसेगा तो क्या होगा फिर, है ना, उसी को परेशानी आएगी। तो प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि आप भी नहीं समझ रहे हो और इनकी फैमिली भी नहीं समझ रही है, बेचारे ये घिस रहे हैं या घिस रही हैं, जो भी हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या है ना कि क्लियरली दिख रहा है कि आपके पर्सन आपसे न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग चाहते हैं आपके साथ, बट आप दोनों के बीच में न्यू बिगनिंग नहीं हो रही है। प्रॉब्लम यही है, ठीक है। यहाँ पे प्रॉब्लम यही है कि न्यू बिगनिंग नहीं हो रही है। दोनों चाहते हो, दोनों चाहते हो कि न्यू बिगनिंग हो, दोनों चाहते हो कि एक दूसरे के साथ आए, लेकिन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे ये है। चलो अब देख लेते हैं आपके पर्सन का और नेक्स्ट एक्शन देख लेते हैं अब कि नेक्स्ट एक्शन क्या है आपके पर्सन का। ओके, सो इन कार्ड को मैं हटा लेती हूँ। प्लीज़ गाइड कीजिए, जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं उनके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए।
ओके, फाइव कार्ड्स हो गए मेरे पास, फाइव कार्ड्स, ठीक है। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, five of cups, three of cups, knight of swords and है द मून का कार्ड, ठीक है। तो यहाँ पे इनका नेक्स्ट एक्शन यही होने वाला है कि आप दोनों के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, ये पर्सन काफ़ी हद तक उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि मुझे यहाँ पे चीज़ें कुछ ऐसी भी दिखती हैं जैसे कि आप दोनों एक दूसरे को समझने को तैयार नहीं हो, एक दूसरे के लिए जो है ना यहाँ पे चीज़ों को नहीं कर पा रहे हो, नहीं समझ पा रहे हो। तो मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखता है कि आपके पर्सन काफ़ी उदास हैं, काफ़ी परेशान हैं, मुझे काफ़ी परेशान होते हुए ये नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और ऐसा नज़र आ रहा है ना जैसे कि आपके पर्सन काफ़ी एक होता है ना कि हाँ चीज़ों को समझ करके और एक्शन ले लेना है ना, तो वो मुझे नज़र आ रहा है आपके पर्सन का कि अब जो है ना इनको काफ़ी हद तक चीज़ें समझ में आ चुकी हैं और ये पर्सन एक्शन ले लेंगे, ठीक है। अब मुझे नज़र आ रहा है आपका कि ये पर्सन एक्शन लेने में कोई देर नहीं करने वाले हैं। यहाँ पे इनका एक्शन लेना बनता है, यहाँ पे दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन एक्शन लेंगे ही लेंगे, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है क्योंकि ये पर्सन काफ़ी उदास है, काफ़ी परेशान है और एक तरफ तो आपसे बेहद प्यार करते हैं, बहुत बहुत बहुत, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन का ऐसा ही मुझे नज़र आ रहा है कि ये पर्सन आपके साथ ये टाइम पीरियड चाहते हैं, आपके साथ चाहते हैं कि आपका और इनका कनेक्शन बने, ठीक है। और दिख रहा है कि आपके पर्सन आपसे बेहद प्यार करते हैं। नाइट ऑफ सॉर्ट्स के कार्ड से मुझे दिख रहा है कि ये कोई ना कोई एक्शन लेने के मूड में तो है, ठीक, सीरियसली मूड में है, सीरियसली दिख रहे हैं कि हाँ अब इनको कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे खोने से जो डरते हैं ये आपको, ये कब तक आखिर अपने अंदर की फीलिंग्स को छुपा के रखेंगे। होता है ना कि नहीं मेरा पर्सन जाए नहीं मुझसे दूर और वो मेरे पास ही रहे, मुझसे कभी दूर ना जाए, है ना, तो ऐसा है। लेकिन थोड़ा सा मुझे नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन और भी थिंकिंग कर रहे हैं कि नहीं थोड़ा वेट कर लो, थोड़ा वेट कर लो। तो अब वेट ख़त्म हुआ और अब जो है आपके पर्सन एक्शन लेने वाले हैं, ठीक है। सो अब आपको इंतज़ार ज़्यादा नहीं करना है, ओके। सो मैं देखूँ तो यहाँ पे three days, three weeks, three month दिख रहे हैं। मुझे पता नहीं थ्री का नाम क्यों आया, आ, बस मुझे चैनल हो रहा था कि थ्री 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 है ना, तो आ, <laughs> मुझे दिखता है कि आपके कार्ड्स में नंबर थ्री, ठीक है। Three days, three weeks, three month, इतना टाइम वेट कर लो आप, ठीक है। सो ये रही आपकी रीडिंग, मिलते हैं अगली रीडिंग में। फिर candle wax reading होगी अगली रीडिंग, ओके। सो तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.